नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे फास्फोरस के बारे में। पशुओं के फास्फोरस के कमी के वजह से कौन-कौन सी रोग होती है और क्या निदान है। तो पहला है तीव्र फास्फोरस। तीव्र फास्फोरस की कमी सामान्यतः उच्च उत्पादकता वाली डेयरी गायों में स्तनपान की शुरुआती अवधि में अधिकतर पाया जाता है। स्तनपान की शुरुआत में फास्फोरस की अचानक से कमी होना शुरू हो जाता है। प्रसव की अवधि के आसपास पशु के आहार चारा सेवन में कमी आना फास्फोरस की एक बड़ा कारण माना जाता है। और दूसरा है जीर्ण फास्फोरस। जीर्ण फास्फोरस की कमी पशुओं में आमतौर पर लंबे समय तक अपर्याप्त मात्रा में चारा लेने से उत्पन्न होता है। लंबे समय तक पशुओं में आहार में फास्फोरस के कमी के कारण क्रोनिक फास्फोरस की कमी हो जाती है। इस प्रकार की फास्फोरस की कमी शुष्क क्षेत्र में चरने वाले पशुओं में पाई जाती है, क्योंकि इन स्थानों की मिट्टी में स्वाभाविक रूप से फास्फोरस कम मात्रा में पाया जाता है। तीसरा है अन्य फास्फोरस। फास्फोरस के बिना हाइपोफॉस्फेटीमिया एक प्रकार का फास्फोरस की कमी ओरल के पेरेंटू कार्बोहाइड्रेट्स सन देने के पश्चात कोशिकाओं द्वारा फास्फोरस के ग्लूकोज के साथ अधिक मात्रा में उपयोग की वजह से फास्फोरस की कमी उत्पन्न हो जाती है। दोस्तों, इसके फास्फोरस के कमी के कारण हैं आहार में फास्फोरस की कमी, क पहला मिट्टी मृदा में फास्फोरस की कमी, ख सूखी घास व हरे चारे में फास्फोरस का स्वाभाविक रूप से कमी होना, ग सूखे की दिशा दशा स्थिति में चारे में फास्फोरस की कमी उत्पन्न हो जाना। और दूसरा कारण है शरीर द्वारा फास्फोरस का अपर्याप्त अवशोषण, क दुधारू पशुओं में दूध के साथ फास्फोरस का अधिक मात्रा में स्राव होना।
ख, अग्रिम अवस्था में दौरान भ्रूण के विकास के लिए फास्फोरस की आवश्यकता में वृद्धि होना। फास्फोरस के कमी के प्रकार थे तीव्र और जीर्ण। दोस्तों, इसका अन्य जो निदान है, आपको निदान बताने आए हैं। पहली वीडियो में हमने इसके बारे में डिटेल से चर्चा किया था।
अगर आपके खेत में फास्फोरस की मात्रा अच्छी है तो हरा घास के द्वारा पशुओं को फास्फोरस मिल सकता है। हरा घास खिलाएँ।
को एकमात्र सूखा चारा खिलाना। दूसरा लक्षण है काफ़ी कॉफ़ी रंग के मूत्र का विसर्जन होना। पहला था इतिहास इसका, अग्रिम अवस्था, जल्दी स्तनपान, पशुओं को एकमात्र सूखा चारा खिलाना। दूसरा है लक्षण कॉफ़ी रंग के मूत्र का विसर्जन होना, खून की कमी, पीलिया, यकृत प्लीहा के आकार में वृद्धि होना। तीसरा जांचें क रुधिर कम हीमोग्लोबिन पीसीबी एवं टीईसी। ख बायोकेमिकल सीरम के कम मात्रा में अकार्बन अकार्बनिक फास्फोरस। ग मूत्र मूत्र में हीमोग्लोबिन पाया जाता है। पशुओं के चारे एवं आहार की जांच। तथा पांचवा नंबर है मृदा में फास्फोरस की मात्रा की जांच करना। प्रमुख लक्षण हैं फास्फोरस की कमी से ग्रसित युवा पशुओं में उत्सुकता, बेचैनी, मांसपेशियां में कमजोरी, हड्डियों में दर्द, लाल रुधिर कणिकाओं का अधिक संख्या में टूटने लगना, हाइपोफास्फेटीमिया में तंत्रिका तंत्र संबंधी लक्षण उत्पन्न होना, हृदय गति, श्वास दर का बढ़ना, एटीपी की कमी के कारण श्वेत श्वेत रक्त कणिकाओं एवं प्लेटलेट्स कार्य में शिथिलता आना, हाइपोफॉस्फेटीमिया के कारण दुधारू पशुओं में
फास्फोरस की कमी दिखाई देती है, ये लक्षण है और घास में कमी के कारण भी हो सकता है।
लक्षण हैं। दोस्तों, इसका इलाज की बात करें तो पशु चिकित्सक द्वारा फास्फोरस की कमी से ग्रसित पशुओं की चिकित्सा निम्न प्रकार से कर सकते हैं। सोडियम एसिड फास्फेट अथवा बफर फास्फोरस का 50 मिग्रा इंजेक्शन पहले दिन, दो तीन दिन बाद 25 मिग्रा का दूसरा इंजेक्शन के साथ इस इलाज अत्यधिक प्रभावी होता है। खून की कमी के स्थिति में खून चढ़ाएँ तथा मिनरल खनिज मिश्रण 25-25 ग्राम रोज पशु को खिलाएँ। रोकथाम एवं नियंत्रण है, पशुओं को आहार में संतुलित मात्रा में फास्फोरस उपलब्ध कराएँ। मृदा में फास्फोरस की कमी मतलब मिट्टी में फास्फोरस की कमी को दूर करने के लिए फास्फोरस युक्त उर्वरक डालें। गर्भावस्था के अंतिम सप्ताह के दौरान आहार में अधिक मात्रा में फास्फोरस न दें, यह पशुओं के लिए प्राणघातक हो सकता है। ठंड के मौसम में अग्रिम गर्भावस्था वाले पशुओं को ठंड के तनाव से बचाएँ। दोस्तों, रोकथाम और भी जो तरीका है इसका, पशु चिकित्सक के द्वारा जो ग्रसित पशुओं की चिकित्सा है वो निम्न प्रकार से के कर सकते हैं। जैसे आप मिनरल जो है पशुओं को पच्चीस या पचास ग्राम रोज़ाना देकर
फास्फोरस की कमी को पूरा कर सकते हैं और साथ में कैल्सी मस्ट डी भी दे सकते हैं।
कि जो फास्फोरस की कमी है उसका निदान ये जो तरीका है ये आप अपना करके पशुओं को बचा सकते हैं। और उपचार में और भी आप खासा ख्याल रखें, रोग के प्रमुख कारण का पता लगाकर उसे दूर करें। पशु को दिए जाने वाले आहार की पौष्टिकता में सुधार लाएँ। रोमनथी पशुओं को आहार में ईस्ट पाउडर दें या कैल्सी डी मस्ट दे सकते हैं। फास्फोरस की कमी को पूरी पूरा करने के लिए इंजेक्शन विटामिन Aतथा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी दे सकते हैं। गाय भैंस को 50 ग्राम खनिज मिश्रण लवण प्रतिदिन दें। इसके लिए मिनरल ईट को पशुओं को चाटने के लिए आगे रखें। वयस्क पशु को आहार में प्रतिदिन लगभग 50 ग्राम सादा नमक अवश्य दें। प्रत्येक 3माह पर पशुओं को पेट के कीड़ों की औषधि अवश्य दें। पशुओं को कम से कम 5 दिन तक पशु चिकित्सा के सलाह से फास्फोरस का इंजेक्शन अवश्य लगाएँ।
पशुओं को प्रतिदिन 50 ग्राम सोडाफास पाउडर खाने में दें तो फास्फोरस की कमी लमसम 90 परसेंट ख़त्म हो जाती है। तो चारे में अच्छी फास्फोरस की मात्रा को बनाए रखने के लिए आप जो है गोबर या वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करके आ, अच्छा
खेतों में गोबर का इस्तेमाल करके आप नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा प्राकृतिक रूप से बढ़ा सकते हैं।
नाइट्रो पशुओं के आहार में संतुलित मात्रा में फास्फोरस उपलब्ध कराने का प्रयास करें। मृदा में फास्फोरस की कमी को दूर करने का भी युक्ति या उपयुक्त उपाय करें और इन सब बातों को ध्यान रख करके आप फास्फोरस की कमी को ख़त्म कर सकते हैं। अगर आपको किसी प्रकार की सहायता चाहिए तो doctor Manish Kumar Verma, pharma colony, toxicology विभाग, नरेंद्र देव, कुमारगंज, फैजाबाद में हैं। मोबाइल नंबर है nine eight eight nine nine zero one eight five six. Consult करके फास्फोरस की कमी के बारे में निदान पूछ सकते हैं। Thank you, धन्यवाद। बाकी डिस्क्रिप्शन में आप साइड में देख सकते हैं। जब पशुओं के अंदर फास्फोरस की कमी हो जाती है तो पशु उन सभी चीज़ों को खाने की कोशिश करता है या करेगा, उसे नहीं खाना चाहिए जिसे वास्तव में वह दीवार चाटकर, मिट्टी खाकर या दूसरे पशुओं का पेशाब चाटकर अपनी फास्फोरस की कमी को पूरा करना चाहता है। वृद्धिशील पशुओं की बढ़ावर कम हो जाती है। फास्फोरस की कमी होने पर पशु की प्रजनन क्षमता प्रभावित होती है। पशु मद या गर्मी में नहीं आएगा, पशु की हड्डियाँ कमज़ोर हो जाएगा। इसकी कमी को पूरा करने के लिए कैल्सीमस्ट डी दे सकते हैं या पशुओं को 50 ग्राम मिनरल सुबह शाम दे सकते हैं। पशुओं को फास्फोरस के कमी से बचाने के लिए चारा फसल उगाते समय खेत में उचित मात्रा में N.P.K डालिए। पशुओं के लिए रातिव या दाना मिश्रण बनाते समय 30 से 40 प्रतिशत चोकर ज़रूर रखिए और राशन बनाते समय उनमें दो प्रतिशत की दर से उत्तम गुणवत्ता के खनिज मिश्रण का ज़रूर मिलाइए। पशुओं को बहुत अधिक मात्रा में कैल्शियम देने पर भी फास्फोरस की कमी हो जाती है, इसलिए पशुओं को केवल कैल्शियम की ही आवश्यकता अधिक मात्रा में नहीं होता है।
और अधिक मात्रा में नहीं खिलाना चाहिए। पशुओं में अगर ऊपर बताए गए लक्षण दिखाई दे तो निम्न उपचार आप कर सकते हैं। इसका जो मुख्य कारण है, जो पहले ही हमने बता दिया है। Thank you, धन्यवाद।